नमस्कार, नमो नारायण। खूब साधना, खूब भजन। कभी कभी हमारे दिमाग के अंदर ये भी एक शक पैदा कर सकता है कि क्या हमारी साधना कोई चोरी भी कर सकता है। आपके बैंक में, बहुत अच्छे बैंक में पैसे हैं, आपके अकाउंट को हैक करके कई बार इधर उधर के समाचार आप पढ़ते हो, तो ये तो रही पैसों की बात। कई बार आपके प्रॉपर्टीज़ के पेपर में भी आसुरी शक्तियां इधर उधर करके प्रॉपर्टीज चोरी कर लेते हैं। तो साधना चोरी करना असंभव नहीं है, लेकिन इतना आसान भी नहीं है। मैं आपको बताऊं, मैं जो आज आपको बताने जा रहा हूं कि साधना चोरी का ये कांड जो चल रहा है, ये उन नौजवानों के लिए चेतावनी है कि सावधान हो जाओ। ये जो फेसबुक पर और यूट्यूब पर आजकल के ये गुरु घंटाल आए हैं ना, ये आपको बताते तो हैं मंत्र दीक्षा आपको दे देंगे, आपको योगिनी साधना करवाएंगे, कर्ण पिशाचनी करवा देंगे, भैरव जी की फला साधना करवा देंगे। नहीं, कोई भी साधना आपको अगर सोशल प्लेटफॉर्म के ऊपर मंत्र मिलता है, मैं कहता हूं सनातन धर्म के आधार पर प्रामाणिकता के साथ ऐसा कोई भी विधान नहीं है, क्योंकि आपके मंत्र के साथ प्रत्यक्ष रूप से न्यास, दिग्बंध, रक्षा कवच, कीलकम आपको समझाना करवाना बहुत ज़रूरी होता है। तो फिर क्या होता है, जब आप, मेरे पास कई ऐसे लोग आते हैं रोते धोते कि हमने तो पचास हज़ार रुपये दे दिए, एक लाख रुपया दे दिया, हमें ये मंत्र मिला, लेकिन मंत्र का फ़ायदा तो हुआ नहीं, उल्टा रात में हमें परछाइयाँ दिखती हैं, नींद में ये होता है, फला फला डर लगता है। बिल्कुल लगेगा, क्योंकि जो मंत्र आपको सोशल मीडिया के द्वारा इन नए सुखे बदमाश गुरुओं द्वारा दिया जाता है, सो कॉल्ड गुरु, वो आपसे अपनी साधना करवा देता है। मंत्र आप जपते हो और वो मंत्र आप जपते रहते हो और वो साधना रिवर्स होकर के वहां चली जाती है। मैं इसके तीन उदाहरण, दो उदाहरण जो भी समय परमिट करेगा बिल्कुल बताऊंगा आपको। लेकिन मुख्य बात कि क्या साधना चोरी होती है? हाँ, साधना चोरी हो सकती है अगर आपने अपने साधना को ठीक से प्रोटेक्ट नहीं किया है। आपने अपने घर के तिजोरी को खोल के रखा हुआ है और फिर मुझे पूछते हो कि क्या घर की तिजोरी से सामान चोरी हो सकता है? अरे भैया, आपको ताला दिया था ना, कीलक कुंजी का तो लगाना था, तो आपको ही करना था न्यास, आपको ही करना था दिग्बंद, आपको ही करना था रक्षा कवच, आपने नहीं किया, नहीं किया तो डिरेल हो गया। दूसरा, सावधान हो जाओ कि जो ये लोबान का धुआं करके जालीदार टोपी लगा के आपके दुकानों, मकानों और घरों में आते हैं और आप बड़े विनम्र भाव से उसमें एक रुपया डालते हैं, ये धुआं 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 कर देता है कई बार। और ये एक अच्छा खासा धंधा तो है ही, लेकिन इसमें भी उनकी मैली विद्या की विद्याएं चलती हैं। सावधान हो जाओ, ये भला करना आपको बुरा पड़ सकता है। तीसरा, आपको सावधान होना है। कहीं रास्ते पे जा रहे हो, आप उसको पहचानते भी नहीं हो, वो आपसे कहीं पे संबंधित भी नहीं है, थोड़ा सा क्या गेरुआ कपड़ा डाल दिया होगा या कुछ त्रिपुंड वगैरह कर लिया और आपके सर पर वो टीका कर देता है आज्ञा चक्र पर, नहीं। आपको मन में है कि दान करना है, दान करके निकल लो, लेकिन आज्ञा चक्र पर टीका मत लगवाना, क्योंकि अगर आपकी साधना की हुई है तो खाली बैंक के अकाउंट को तो लूट कर किसको क्या मिलेगा। अगर आपने साधना की है तो ही लुटवाने का डर है, बाकी तो मजे लो, कुछ नहीं होने वाला, वही लुट जाएगा मुझे लगता है। तो खाली तो गागर यहाँ है तो साधना उसकी यहाँ, लेकिन भरी हुई सा, साधना है तो वहाँ। तो थोड़ा बहुत हमें सावधान होना पड़ता है। मैं अपने जीवन के एग्जाम्पल्स बताऊं कि मेरे गुरुदेव परम पूज्य स्वामी भूतेशानंद जी महाराज जो बारहवें अध्यक्ष रहे रामकृष्ण मठ मिशन के, मैंने एक बार उनसे यही पूछा था कि महाराज जी आप सारा समय पैर में जुराब क्यों पहन के रहते हो, गर्मी की मौसम है और कलकत्ता की गर्मी आप जानते हो भयंकर। तो उस गर्मी के सीजन में भले उन दोनों उनके पास कूलर वगैरह चलते थे, फिर भी गर्मी के मौसम में मैंने कहा आप जुराब पहन करके क्यों दर्शन देते हो। तब मैं वर्ड बाय वर्ड आपको नहीं बताऊंगा कुछ कारण सर बातें, लेकिन उसका जिस्ट यही था कि जो साधना के दौरान हम साधना जमा करते हैं तो कोई ऐसा विघटनकारी व्यक्ति प्रणाम करता है या छूता है तो उससे साधना डिस्टर्ब कर सकता है या साधना खींच लेता है। आप कहोगे इतने बड़े संतों की साधना निकल सकती है? अरे भैया, डैम टूट करके डैम से पानी नहीं निकलता, बैंकों से बिलियन ऑफ डॉलर चोरी नहीं होते, लाइट के जो ये सारे के सारे व्यवस्थाएं देखते हो उसमें नहीं होता। और क्या गूगल की इंजन सर्च इंजनों में वो आप जो जिसको बोलते हो कि वायरस आता है, नहीं आता। तो जहां प्रकृति है वहां विकृति होगी, इसमें कौन सी बड़ी बात है। मैं ये जो एग्जाम्पल आपको दे रहा हूं प्रत्यक्ष, ये मैंने प्रामाणिकता से सुना, जाना और परखा हुआ वही बता रहा हूं। पूना के अंदर रामकृष्ण मठ मिशन के माताओं बहनों के लिए जो व्यवस्था है वो है श्री शारदा मठ। और ये श्री शारदा मठ की माताजियों से मेरा बहुत ही आदरपूर्वक और पूज्य भाव इसीलिए रहा है क्योंकि हमारा वलसाड़ का जो आश्रम है स्वामी विवेकानंद संस्कार केंद्र, वो वलसाड़ के शारदा मठ के लिए आदि मठ के नाम से जाना जाता था। अभी तो अमल प्राणा माता जी हमारी शरीर में नहीं है, दिसंबर में उनका शरीर छूटा। वो बड़े सब साधुओं को कहती थी कि ठाकुरघर जो है स्वामी विवेकानंद संस्कार केंद्र, ये हमारा आदि मठ है, क्योंकि वहां शारदा मठ की साध्वियां रही कई दिनों तक, जो भी पंद्रह बीस दिन थे कई साध्वियां रही, वहीं रह करके उन्होंने शारदा मठ वलसाड़ की स्थापना की। उनका जप तप पूजा उस भूमि पर रहा, इसीलिए उनको आदि मठ कहने की वो बात आई थी। और इसके प्रमाण में मेरे मित्र हैं दादर प्राइवेट सेंटर रामकृष्ण मठ मिशन के पंडित जी और संदीप भाटिया जी। अब उन्हीं दिनों में पूना के अंदर शारदा मठ की मंदिर का नवनिर्माण करके मंदिर स्थापित किया जाता है, सन दो हज़ार की बात है। और ये स्थापना के दौरान जिन माताजी के हाथ में ये जवाबदारी दी गई थी वो थी हमारे आदरणीय परम पूज्य योग प्राणा माता जी। आप योग प्राणा माता जी से अगर मिलते और जिन लोग मिले हैं और सुन रहे हैं वो देख सकते हैं कि उनकी क्या तो आंखें तेज, चेहरे पे एकदम वो भव्यता, और उनकी वो संकल्पित नाक की नक्शनैन, और माँ की ऑरा ऐसी कि आप बिल्कुल लगे माँ के पास आ गए हो। दक्षिण का शरीर था उनका।
लेकिन बना कुछ ऐसा कि वो जब प्रणाम करने के लिए हमारे महात्मा जी बैठते हैं, साधु महात्मा, तो बाहर से कोई आया। माँ के शब्दों में मैं कहूँ, योग प्रणाम माता जी ने साधु को बताया था हमारे किसी की, मुझे पता भी पड़ रहा है कि वो जो आ रहा है वो सही व्यक्ति नहीं है, लेकिन वो अपने पैर हटा नहीं सकती कि नहीं तुम प्रणाम नहीं कर सकते। उन्होंने प्रणाम किया और प्रणाम करते तंत्र कोई कोई ऐसी क्रिया की कि शट करके उनके अंगूठे से हरपीस की शूट किया हुआ दर्द उनके शरीर में प्रविष्ट हुआ। वो उस दिन के बाद जो बिस्तर पर आई, मैं उनसे मिला, मैंने उनसे, क्योंकि हमारे मातृतुल्य वो हमारे हैं, और मैंने उनको पीड़ा में देखा, बात भी हुई, और उसी में उनका शरीर भी छूटा। खुले से तो देखो कई बातें संतों की बाहर नहीं आती हैं कि क्या समाज में इस चीज को कहना, लेकिन उनके जाने का ना तो वो पर्या वो सही समय था, ना वो रीजन है। लेकिन ये क्रिया इस तरह से कभी कभी साधना में जब कोई छोड़ता है तो यह समय तकलीफ देती है। तो उसके लिए हम साधु संत क्या प्रिकॉशन करते हैं, एक, ऐरे गहरे नत्थु खेरे को प्रणाम करने हम नहीं देते हैं, कोई बुरा माने तो बुरा माने, हमें थोड़ी आप शक्ल पे लेके आए हो कि आप तांत्रिक हो कि नहीं हो। कभी कोई किसी का मैसेज कैरी करके भी तंत्र से लाता है। दूसरा, हम अपने बचाव के लिए अपने पैरों में सॉक्स पहनते हैं, हाथों में, कई साधु संत तो हाथों में भी हैंड ग्लव्स वगैरह पहन करके ही करते हैं। अभी तो आप देखोगे जितने बड़े महात्मा संत होते हैं वो आगे एक फाटक जैसा लगा देते हैं, लकड़ी, आप प्रणाम डायरेक्ट कर ही नहीं सकते हो, दूर से ही आपको प्रणाम करना पड़ता है। और उसके लिए कोरोना का वरदान काम कर गया कि चलो डिस्टेंस कर लो, पर हकीकत में रीजन ये होता है कि तंत्र की क्रिया न करे इसलिए होता है। दूसरा, कुछ लोगों को बहुत बुरी आदत होती है, घर बुलाते हैं, प्रणामी देते हैं और वो टीका लगाते हैं। हम हाथ जोड़कर कहते हैं कि टीका हमारे आज्ञा चक्कर पर तुम टीके लगाओगे, तुम्हारी इतनी तपस्या हो गई है। और हम व्यक्तिगत रूप से मैं बहुत कम टीके लगाने में विश्वास रखता हूं किसी के माथे पर। अब अपनी साधना को कैसे बचाओगे? ये तो हुआ कि कैसे चोरी हो गई, उसको बचा सकते हैं क्या? बचाया जा सकता है। मैंने आपको हमेशा बताया है कि ये जो आप मानते हो कि ये हम सिर्फ ऐसे ही प्रतीक चिन्ह लगाते हैं, नहीं नहीं, आपके आज्ञा चक्र पर जब चंदन होता है, अष्टगंधा होता है, कोई भी टीका होता है, तो ये आपके आज्ञा चक्र को सुरक्षित कर देता है और इसको दृष्टि से भी कोई दृष्टिपात करते हुए आपको विचलित नहीं कर सकता है। जो लोग टीका लगाते हैं और पहले नहीं लगाते थे वो उनको फर्क समझ में आ जाएगा कि फर्क क्या है। दूसरी बात, कैसे चोरी क्या होता है? नाम जप चोरी नहीं होता है ज्यादा करके, जब आप जो नाम जप करते हो वो चोरी नहीं होता। एक संख्या बीज मंत्रों की, एक संख्या मतलब कितनी, एक करोड़, डेढ़ करोड़, दो करोड़, और अनुष्ठान, हवन, तपस्या जो आपकी संचित है उसको चोरी कैसे करते हैं? जैसे मानो कि बीज होते हैं बगीचे में, उसको गिलहरी चोरी करके ले जाती है और कहीं भी जाके रखती है। बीज मंत्र चोरी हो सकते हैं। तो मैं आपको डराने के हिसाब से नहीं कह रहा हूं, अगर आप नाम जप कर रहे हो, हनुमान चालीसा कर रहे हो, दुर्गा चालीसा कर रहे हो, तो ये चोरी जैसी वस्तुएं नहीं है। हाँ, अगर आपने पाँच दस करोड़ हनुमान चालीसाएं की हैं और उसको संरक्षित करके किसी अनुष्ठान में रखा है तो सावधानी आपको परमात्मा स्वयं प्रेरणा देता है। लेकिन दस करोड़ करने में तो आपका बुढ़ापा आ जाएगा। दस करोड़ क्या हनुमान चालीसाएं होती है, लेकिन करने वाले लोग हैं जो कर रहे हैं हनु हैं, मैंने देखे हैं, उनको सावधान होना पड़ता है। बाकी एक माला, दो माला, पांच माला, इसमें कोई चिंता का विषय नहीं है, कोई उसमें चोरी करने में भी एनर्जी लगानी पड़ती है। अब ये अध्यात्म के विषय में मैं आपसे इतनी सारी बातें करता हूं, तो ये सारी बातें गीता के अंदर पहले से लिखी हुई है। आप उसको अगर जैसे ही पढ़ते सुनते हो तो होता है, तो आप कैसे पढ़ोगे सुनोगे तो आपके बोलते हो सोर्स क्या है। तो भाई swami yo धर्म चैनल पर हमारा गीता का दो दो श्लोक वाला कार्यक्रम तो चल रहा है और बहुत बढ़िया टाइटल काम से कृष्ण तक, हमारी छोटी छोटी इन्हीं कामनाओं को जानकर इसके पार होते हुए कृष्ण तक की यात्रा को काम से कृष्ण तक। तो swami yo धर्म चैनल पर जो दो दो ये श्लोक चल रहे हैं उसका लाभ लें और करवाएं भी। प्लस Instagram और फेसबुक पे तो हमारी छोटे छोटे रील्स देते हैं ताकि आपको वो दिन में प्रेरणा देते रहें। अब आपको जब दीक्षा दी जाती है तब साथ साथ में आपका गुरु प्रत्यक्ष रूप से आपको कवच देता है, आपको और भी चीजें बताई जाती हैं ताकि उसको कैसे हम सुरक्षित करें। हनुमान, भैरव इत्यादि आपको एडिशनल भी बताई जाती है चीजें। अनुष्ठान को अगर आपने सुरक्षित नहीं किया है, उसको फॉलो नहीं करते हैं ठीक से, तो वो मेहनत आपकी बेकार है। उसको सुरक्षित करना बहुत ज़रूरी है। और ये भूल से भी आप मेरे को व्हाट्सएप मैसेज करके मत पूछना। व्हाट्सएप मैसेज पे ना मैं कभी कोई कवच या मंत्र देता हूँ, ना कोई फार्मूला आपको बताता हूँ, क्योंकि ये शास्त्र के विरुद्ध है, आपको प्रत्यक्ष ही आना होता है। दूसरा, मंत्र के उच्चारण से जो ऊर्जा होती है वो ऊर्जा आप अपने आप में रखते हो, उस ऊर्जा से भी आपका एक कवच बन जाता है। दूसरी एक बात मैं आपको कहूंगा कि आपको हमेशा सनातन धर्म के आधार पर अपनी जपमाला अपनी खुद की रखनी पड़ती है, किसी और की इस्तेमाल नहीं करनी है और अपनी माला किसी को नहीं देनी चाहिए, इसमें भी चोरी हो जाता है। दूसरा, आसन, जो आप आसन यूज करते हो वो आपका अपना ही होना चाहिए, ना वो आसन आप किसी को दोगे, किसी को मतलब किसी को भी ना आप इस्तेमाल करेंगे ना देंगे। पिछले दिनों मेरी एक मंत्र दीक्षित है, प्यारी बच्ची, स्टूडेंट है, ख्याति, उसने अपना आसन किसी तरह से इधर उधर हो गया और मरे हुए दादाजी का आसन लेकर के जप करने लगी और फिर उसने मुझे बताया कि स्वामी जी मुझे बिल्कुल एनर्जी ड्रेन हो गई है। मैंने कहा क्यों ड्रेन हो गई, क्या कारण हुआ होगा, कुछ गड़बड़ है? तो बताया नहीं सब तो ठीक है। मैंने कहा आसन पता तो पड़ जाता है हमें, हमने भी इतने बाल सफेद कर रखे, आसन? बोले हाँ आसन तो दादाजी का ही है ना। मैं दादाजी का आसन है, अध्यात्म में कोई दादाजी माताजी पिताजी नहीं होता, अपनी यात्रा खुद करनी पड़ती है। तो ये आसन इमीडिएट इफेक्ट के साथ नया ले लो, दूसरे का आसन नहीं चलता है। तो इस चक्कर में मत पड़ना कि आसन किसी का भी यूज कर लिया तो होगा, नहीं होगा। इससे आप अपनी साधना को सुरक्षित कर सकते हो। फिर प्राणायाम वगैरह तो शरीर के मैं हमेशा बताता हूं। मैं आपको बता रहा हूं कि आज्ञा चक्र का किसी को स्पर्श न करने दें।
आदि शंकराचार्य जी के जीवन में भी एक ऐसे कुछ एग्जाम्पल मिलते हैं, लेकिन आज समय नहीं रहेगा कि मैं उनको उठाऊं। हाँ, ये है कि आप जब जलपान वगैरह करते हो या भोजन करते हो तो भोजन मंत्र करने से आपके भोजन के माध्यम से आपको कोई नुकसान नहीं पहुंचा सकता है। आप जब जल भी पीते हो तो परमात्मा को मानसिक रूप से प्रसाद करके पिएंगे, उससे आपको कोई नुकसान नहीं कर सकता है। साथ साथ में कोई अगर फिर पूछे कि ये कैसे चोरी हो सकता है, तो भैया ऐसा है जैसे क्रिकेट के अंदर तुम देखते हो बॉल टेम्परिंग होता है, चकिंग करते हैं। अगर उस चीज को सामाजिक जीवन में, व्यवहारिक जीवन में समझ सकते हो तो इस साधना को चुराने वाले भी आजकल सोशल मीडिया पे बड़े एक्टिव हैं। मेरे पास कलकत्ता की एक साधिका आई, उन्होंने बताया कि उनसे गणपति जी की साधना करवाई गई थी और उनको जो गणपति मंत्र दिया गया था वो गणपति मंत्र के बाद अचानक से उनको रात में कुछ आकृतियां दिखने लगी, नींद चली गई, भूत प्रेत शैतान डर वगैरह लगने लगा था। साठ पैंसठ हजार रुपया खर्चा किया था उसने। और जब उसने मुझे मंत्र बताया कि ये मंत्र था, मैंने उसको कहा कि ये मंत्र करके फिर क्या पढ़ती हो, तो उसको जो वाक्य दिया गया था वो अपने किए हुए मंत्र को उसी साधक को वापस भेज रही थी। आप सोचो, पैसे भी दिए, मंत्र लिया, वो उसके लिए मंत्र कर रही थी और साधना यूट्यूब पे यूट्यूब चली गई। तो कुछ चीज़ों के लिए भगवान ने बुद्धि दी है, उसका प्रयोग करो। भगवान ने विवेक दिया, उसका प्रयोग करो। मैं डराने के लिए नहीं कहता हूँ, सावधान होने के लिए कहता हूँ, और सावधान होने में कोई बुराई नहीं है। It is better to be safe than to be sorry. कोई शॉर्टकट नहीं है, कोई यक्षिणी साधनाएं सोशल मीडिया पे नहीं होती हैं, कोई ये जो आपकी कर्ण पिशाचनी है नहीं होती है। सोशल मीडिया से अगर कहीं पे भी कोई साधना हो रही है वो सारा फ्रॉड है, किसी के नाम से भी चलता हो सारा फ्रॉड है। गुरु मतलब प्रत्यक्ष, गुरु मतलब सामने, गुरु मतलब आपके हाजिरो हाजिर। इतनी श्रद्धा रखो, और अगर नहीं है तो दत्तात्रेय जी वाले वाले एपिसोड हैं वो देखोगे, गुरु पर मेरे और एपिसोड हैं आप देखोगे तो कुछ गाइडेंस मिलेगा। भगवान आपका भला करे और सतमार्ग पर आप आगे बढ़ें और दूसरों को भी आगे बढ़ाएं। इसी यात्रा को हम चलाते रहेंगे। अगले कार्यक्रम में, अगले एपिसोड में फिर मिलेंगे। तब तक के लिए नमो नारायण।